तो राम राम जी, कैसे हो आप सब? मैं सुमित। तो भाई आज जो है हम लोग बात करेंगे ecosport के वाइपर्स के फंक्शन की। देखिए मेरे पास एक भाई का मैसेज आया था इंस्टाग्राम पे, उनका नाम है इंडियन देसी बॉय करके है, उनकी जो आईडी पे लिखा हुआ है। तो भाई ने मेरे से कहा था कि आप इसका जो है, इसके जो वाइपर्स हैं उनके फंक्शन के बारे में एक वीडियो बनाइए और साथ में इसका जो एसी है, ऑटोमेटिक एसी, उसको हम कैसे प्रॉपर यूज़ करें उसके बारे में वीडियो बना दीजिए। तो देखिए आज हम बात कर लेते हैं वाइपर्स की, क्योंकि इस टाइम रेनी सीजन चल रहा है, बरसात का समय है, वाइपर की ज़रूरत हमें पड़ती है। तो आज के वीडियो में हम वाइपर की बात कर लेंगे, बाकी ऑटोमेटिक एसी का भी मैं एक वीडियो बाद में बना दूंगा। तो आगे वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले हमारे दोस्त इस फैमिली के मेंबर्स हैं जिन्होंने अभी नई गाड़ी ली है, उनको बहुत बहुत बधाई देना चाहूँगा। एक हैं हमारे एन शंकर जी जो कि नेपाल से हैं, इन्होंने अभी अभी ecosport petrol trend variant लिया है, तो सर आपको बहुत बहुत बधाई। और दूसरे हैं हमारे वीरेंद्र भाई जी जो कि पुणे महाराष्ट्र से हैं, इन्होंने भी अभी अभी ecosport ली है, तो सर आपको भी बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो भाई चलिए सीधे बात करते हैं मुद्दे की, शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड पर स्टीयरिंग के नीचे आपको यहाँ पर जो है लीवर दिखाई देता है, जिससे कि आप अपने वाइपर्स कंट्रोल कर सकते हो, ठीक है। अब ये जो लीवर है ये कैसे काम करता है ये मैं आपको बता दूं। देखिए ये फोर वे काम करता है, ऊपर नीचे आगे पीछे, ठीक है, इस तरह से चारों तरफ ये काम करता है। अब सबसे पहली चीज़ जो इसमें आती है वो है ये, ये जो आपको दिखाई दे रहा है, एक सेकंड। अब यहाँ पर जो सबसे पहली चीज़ आती है वो है ये वाला स्विच, कि भाई इसका क्या मतलब है। देखिए इसका मतलब मैं आपको बता दूं, यहाँ बहुत से लोग डाउट, बहुत से लोगों को जो है कन्फ्यूज़न रहता है। ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है वन डॉट, एक पानी की बूंद, यहाँ लाइन, ऊपर थोड़ी बड़ी लाइन और ऊपर आपको तीन डॉट्स दिखाई दे रही हैं पानी की, ठीक है। इसका मतलब अगर हल्की बारिश है तो आप इसको नीचे वन डॉट पर रख सकते हैं, ये हल्की बारिश के लिए है। अगर थोड़ा ज़्यादा है तो इस पर आप कर लीजिए, उससे तेज़ है तो इस पर, और अगर बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश है तो इस पर कर लीजिए। इसका जो है सीधा सीधा मतलब है वाइपर के टाइमिंग से। अगर इस पे है तो थोड़ा धीरे धीरे वाइपर चलेगा, मतलब टाइमिंग गैप जो है थोड़ा ज़्यादा रहेगा। इस पे कर दोगे तो थोड़ा कम हो जाएगा गैप, इस पे कर दोगे तो और कम, और इस पे कर दोगे तो बहुत कम टाइम रहेगा, गैप रहेगा, बहुत जल्दी जल्दी वाइपर्स चलेंगे। चलिए चला के मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो इसको चलाने के लिए अब हमें क्या करना है, अभी इस पे करते हैं पहले इसको। अब इसको चलाने के लिए हमें क्या करना होता है, एक बार आप ऊपर पुश करोगे तो ये थोड़ा रुक रुक कर वाइपर चलेगा, मतलब हल्की फुल्की बूंदा बांधी है तो आप इसको एक बार ऊपर कर दो इस तरह से, ठीक है। अभी चल के रुक गया है ना, अब थोड़ी देर में दोबारा चलेगा। मैं प्रॉपर आपको दिखा देता हूँ सारा।
ठीक है, इतना गैप लिया इसने, काफ़ी गैप ले लिया, सात आठ मिनट सेकंड का। अब अगर मैं इसको ऊपर कर दूं इस वाले को, ठीक है, ये देखिए अब ये थोड़ा जल्दी चलेगा पहले से। अब मैं अगर इसको और ऊपर कर देता हूं तो ये और ज़्यादा जल्दी चलना शुरू हो जाएगा, मतलब जो गैप है, टाइमिंग गैप है, वो थोड़ा कम हो जाएगा यहाँ पर। ये देखिए अगर मैं इसको पूरा ऊपर कर दूँ थ्री डॉट्स पर, तीन जो बूंदों के निशान हैं, तो ये देखिए है ना, तो इसकी स्पीड बढ़ गई, मतलब गैप कम हो गया। तो ये इसका मतलब होता है। अब वाइपर हमें कैसे यूज़ करने हैं, बारिश का मतलब आप समझ गए, कम बारिश है तो इस पर कर लो, मीडियम है तो यहाँ पे सेट कर लो, बहुत तेज़ है तो ऊपर सेट कर लो, ठीक है। अब मेन चीज़ आती है वाइपर की। तो देखिए इसमें चारों तरफ ही काम करता है। सबसे पहले आप इसको ऊपर कर दोगे तो ये काफ़ी गैप लेकर चलेगा, काफ़ी टाइम आपको मिलेगा, हल्की फुल्की बूंदाबांदी है तो इस पर चला लो। उससे अगर तेज़ है तो भाई इसको इस तरह से सेट कर लो आप, ठीक है, इतनी स्पीड से चलेगा। और अगर बहुत ज़्यादा ही तेज़ बारिश है तो आप इसको ऊपर कर दो, अब काफ़ी जल्दी ये चलना शुरू कर देता है। तो ये है भाई वाइपर चलाने की सेटिंग ecosport में, ठीक है। अब एक चीज़ आती है रियर वाइपर की। तो देखिए यहाँ पर ये रियर वाइपर के जो कंट्रोल्स हैं ये अलग से दिए गए हैं, है ना। इसमें क्या है सिस्टम, इसको आप ऊपर करोगे तो पीछे एक बार आपका वाइपर चल जाता है, और अगर आप इसको और ऊपर कर दोगे तो ये रेगुलर अब आपका वाइपर चलता रहेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, IRVM में आप देखिए अभी बंद है, अब मैं इसको एक बार ऊपर करूंगा, ये देखिए सिंगल, ठीक है, बंद हो गया। अब मैं इसको जो है ऊपर करता हूँ सबसे ऊपर वाली पोजीशन पर, तो ये देखना आप, ठीक है, ये वाइपर इसका, इसका जो रियर वाइपर है ये रेगुलर चलता रहेगा। तो ये है भाई इसका रियर वाइपर का सिस्टम। अब आता है कि शीशा हमारा गंदा है तो हमें कैसे साफ करना है। देखो फ्रंट अगर आपको विंडशील्ड अपनी साफ करनी है तो उसके लिए आपको क्या करना है, इस वाइपर को आपको अपनी तरफ मतलब ऊपर की तरफ प्रेस करना है। ये देखो आ गया पानी, ये चल गया है ना, आपका शीशा हो गया साफ। अब ऐसे ही अगर आपको रियर अगर विंडशील्ड साफ करनी है तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए आपको इसको अपोजिट दबाना है, मतलब नीचे की तरफ। पहले आपने ऊपर किया था, अब इसको करना है हमें नीचे। मैं इसको नीचे प्रेस करूंगा अंगूठे से और आप इसमें देखना रियर वाइपर में, वो सॉरी IRVM में देखिए पानी आ गया और वाइपर भी अपना चल गया, ठीक है, पीछे की साइड में, बैक साइड में इस तरह से प्रेस करने से। तो ये है भाई इसका सिस्टम वाइपर कंट्रोल्स। अब यहाँ पर एक और चीज़ है जो इसके MID में इसके वाइपर से रिलेटेड है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर आप सेटिंग्स में जाएंगे, मेन्यू में, है ना, सेटिंग्स में आप गए तो यहाँ पर जो है नीचे आता है व्हीकल सेटिंग्स।
और व्हीकल सेटिंग्स में नीचे आपको आता है वाइपर्स का ऑप्शन। अगर आप इसको ओके करेंगे तो यहाँ पर दो चीज़ लिखी आती हैं, कर्टसी वाइप और रिवर्स वाइपर, ठीक है। कर्टसी वाइप को अगर आप ऑफ कर देते हो तो जैसे आपने ये शीशा साफ किया, ये देखना, एक दो तीन, तीन बार वाइपर चलता है बस, उसके बाद वाइपर नहीं चलेगा, है ना। लेकिन जैसे ही आप कर्टसी वाइप को ऑन कर दोगे, अभी मैंने चेक इन कर लिया, तो अब आप देखिए एक दो तीन, अब थोड़ा सा गैप लेने के बाद लास्ट में एक वाइप और करेगा वाइपर इस तरह से। तो ये कर्टसी वाइप है, मतलब चौथे वाइप के लिए लास्ट में। रिवर्स वाइपर, अगर आप फॉरवर्ड गाड़ी गाड़ी चला रहे हो या फिर आपके वाइपर्स ऑन है, बारिश हो रही है, आपने वाइपर ऑन कर रखे हैं और आप सपोज करो आपको गाड़ी बैक करनी है, आपका रिवर जो रिवर्स वाइपर है वो बंद है, है ना, तो उसमें क्या होता है, जैसे ही आप बैक गियर को एंगेज करोगे रिवर्स गियर को, तो ऑटोमेटिकली अगर आपके वाइपर्स फ्रंट के ऑन हैं तो पहले बैक वाला जो वाइपर है वो आपकी विंडशील्ड को, बैक विंडशील्ड को वाइप कर देता है। तो इसको आप यहाँ से चेक इन कर सकते हो, ठीक है। तो ये भी जो है मैं आपको प्रैक्टिकली एक बार करके दिखा देता हूँ कैसे काम करता है। देखिए सपोज करो मैं यहाँ से पहले अपना मेन वाइपर ऑन करता हूँ, ठीक है जी, मेन वाइपर ऑन हो गया मेरा, ये देखो ये बिल्कुल ऑफ है, है ना, ये मैंने ऑन नहीं किया। अब आप I R V M में देखना, इधर मैं बैक गियर एंगेज करता हूँ, है ना, बैक गियर मैंने एंगेज किया, ये देखिए अपने आप उसने जो पीछे वाली विंडशील्ड है उसको वाइप कर दिया रिवर्स गियर लगते ही। और यहाँ से आप देख लो ये बंद है, ये मैंने ऑन नहीं किया, ठीक है। तो ये मतलब है रिवर्स वाइपर का। वहाँ से जो है मेन्यू में से आप इसको चेक इन करके रख सकते हो। अगर आप इसको बंद करोगे यहाँ से तो आप जैसे ही रिवर्स गियर लगाओगे, बैक गियर लगाओगे, तो आपका जो पीछे वाला वाइपर है वो वाइप नहीं करेगा। लेकिन मैं तो यही कहूँगा आपको कि आप इसको चेक इन करके रखो, और ये एक बहुत ही बढ़िया फंक्शन है, आप इसको बहुत ही बढ़िया फीचर बोल सकते हो, है ना। हालांकि कुछ लोगों को सही नहीं लगेगा, लेकिन भाई काफ़ी सही है। आप मतलब कंपनी की सोच देखो, उसने कहाँ दिमाग लगाया कि अगर आपके वाइपर चल रहे हैं और आपने बैक गियर लगाया तो आपका रिवर्स वाइपर अपने आप शीशे को साफ कर देगा एक बार। तो ये हैं भाई इसके कुछ वाइपर्स के फंक्शन। उम्मीद करता हूँ आपके सारे डाउट, सारे जो आपकी शंकाएं थी वो दूर हो गई होंगी और सारी चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी। ये था भाई आज के लिए एक छोटा सा वीडियो, और उम्मीद करता हूँ आपको पसंद जरूर आ गया होगा। तो अगर वीडियो पसंद आ गया है तो इसको भाई लाइक जरूर कर देना। तो चलिए मिलेंगे जल्द एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।